स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study seekers में। आज हम डिस्कस करेंगे 29 जून 2022 के महत्वपूर्ण current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं। Question number one, Tata power ने किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर पावर प्रोजेक्ट स्थापित किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, केरल। इस सोलर पावर प्रोजेक्ट की कैपेसिटी होगी 101.6 मेगावाट। बात करें केरल से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की, तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। यहाँ के गवर्नर आरिफ खान हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन हैं। केरल के फोक डांसेज हैं Kathakali dance, Mohini Attam dance, Thiruvathira dance, Koodiyattam dance, Oppana dance और मरगम कली डांस। केरल के फेस्टिवल्स हैं Onam festival, Vishu festival, Thrissur Pooram festival, Attukal Pongal festival और मकर विलक्कू फेस्टिवल। केरल का नेशनल पार्क है Eravikulam national park, Silent Valley national park, Pamba Dam national park, Mathikettan national park और अनायमुडी नेशनल पार्क। केरल में विधानसभा सीटों की संख्या है 141, लोकसभा सीटों की संख्या है 20, राज्यसभा सीटों की संख्या है 9। बात करें केरल के स्टेट सिंबल्स की, तो केरल का स्टेट एनिमल है एलिफेंट, स्टेट बर्ड है ग्रेट हॉर्नबिल, स्टेट फ्लावर है कनिकोना, स्टेट ट्री है कोकोनट। बात करें केरल से हाल ही के current affairs की, तो केरल में Kochi water metro project launch किया गया है। केरल शीर्ष पर है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में। केरल पहला डिजिटल राज्य है पब्लिक education में। केरल ट्रांसपोर्ट को सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट सिस्टम का अवार्ड दिया गया है। भारत का पहला श्रम संग्रहालय केरल के अलप्पुझा में खोला गया है। केरल में वेम्बनाड झील स्थित है, ये भारत की सबसे लंबी झील है। भारत का पहला ग्रेफीन सेंटर केरल में खोला गया है। केरल के इडुक्की जिले में कारवां पार्क खोला गया है। केरल में सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। कार्बन न्यूट्रल फार्मिंग करने वाला भारत का पहला राज्य केरल है। केरल ने नीदरलैंड के साथ मिलकर कॉसमॉस मालाबारिकस प्रोजेक्ट शुरू किया है। Kerala OTT platform C space launch करेगा। केरल का पहला राजकीय महिला विधायक सम्मेलन हाल ही में आयोजित किया गया था। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में अंबुबाची मेला किस राज्य में शुरू हुआ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी असम। असम के गुवाहाटी में मां कामाख्या देवी के मंदिर में हर साल अंबुबाची मेला का आयोजन किया जाता है। बात करें असम से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की, तो असम की राजधानी दिसपुर है। असम में जिलों की संख्या है चौंतीस। यहाँ के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। असम का हाई कोर्ट है गुवाहाटी हाई कोर्ट। असम के फोक डांसेस हैं सत्तरिया, ये इंडिया का क्लासिकल डांस भी है।
Bihu dance, Bagurumba dance, Bhortal dance और झूमेर डांस। असम के फेस्टिवल्स हैं Bihu festival, Medam Mephi festival, Baisagu festival, Ali Aye Ligang festival और अम्बुबाची मेला। असम का नेशनल पार्क है Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park, Orang national park, Dehing Patkai national park, Raimona national park और डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क। असम में पहाड़ियाँ पाई जाती हैं मिकिर, रेगमा और बराइल। असम में विधानसभा सीटों की संख्या है 126, लोकसभा सीटों की संख्या है 14, राज्यसभा सीटों की संख्या है 7। बात करें असम के स्टेट सिंबल्स की तो असम का स्टेट एनिमल है one horned rhino, state bird है white winged wood duck, state flower है फॉक्सटेल ऑर्किड, स्टेट ट्री है हॉलोंग। बात करें असम से हाल ही के current affairs की तो असम ने लाल चावल का निर्यात किया है अमेरिका को। असम की जुड़ीमा वाइन को जीआई टैग मिला है। असम में अरुणोदय योजना चलाई गई है। रतन टाटा को असम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है। पीएम मोदी ने महाबाहु ब्रह्मपुत्र परियोजना की शुरुआत असम में की है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप है। केंद्र सरकार ने जॉर्डन कॉर्सर पक्षी के अध्ययन के लिए असम को 50 लाख रुपए दिए हैं। उत्तर पूर्व भारत का पहला उड़ान प्रशिक्षण संगठन असम के लीलाबारी में खोला गया है। भारत का पहला pure green hydrogen plant Assam में स्थापित किया गया है। असम में बाइखो महोत्सव मनाया गया है। असम ने बेहली रिजर्व फॉरेस्ट को वन्यजीव अभ्यारण्य में परिवर्तित किया है। हाल ही में one nation one ration card लागू करने वाला असम भारत का छत्तीसवां राज्य बना है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस राज्य में एक दुर्लभ मांसभक्षी पौधे की खोज की गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। हाल ही में रिसर्चर्स ने उत्तराखंड के चमोली जिले में एक दुर्लभ मांसभक्षी पौधे की खोज की है जिसका नाम है उट्रिकुलेरिया फुरसिलेटा। बात करें उत्तराखंड की तो उत्तराखंड की राजधानी देहरादून और गैरसैंण है। यहाँ के राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। उत्तराखंड के फोक डांसेज हैं Chhapeli dance, Chholiya dance, Langweer dance, Pandav dance और बरदा नाटी डांस। उत्तराखंड के फेस्टिवल्स हैं Hareli festival, Phuldevi festival, Hill Jatra. Uttarakhand का नेशनल पार्क है Rajaji national park, Ramganga national park, Govind Pashu Vihar national park, Gangotri national park और नंदा देवी नेशनल पार्क। उत्तराखंड में विधानसभा सीटों की संख्या है सत्तर, लोकसभा सीटों की संख्या है पाँच, राज्यसभा सीटों की संख्या है तीन। बात करें उत्तराखंड के स्टेट सिंबल्स की तो उत्तराखंड का स्टेट एनिमल है मस्क डियर, स्टेट बर्ड है हिमालयन मोनल, स्टेट फ्लावर है ब्रह्म कमल, स्टेट ट्री है बुरांस। बात करें उत्तराखंड से हाल ही के current affairs की तो उत्तराखंड में मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना चलाया गया है। उत्तराखंड में चार धाम परियोजना की शुरुआत की गई है। भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क उत्तराखंड के माना में खोला गया है। भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र उत्तराखंड में खोला गया है। भारत का पहला मॉस गार्डन उत्तराखंड में खोला गया है। ऋतु खंडूरी को उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनाया गया है।
आसन बैराज उत्तराखंड का पहला रामसर स्थल है। पशुपालन और डेयरी विभाग ने उत्तराखंड में वन हेल्थ प्रोजेक्ट शुरू किया है। उत्तराखंड ने भ्रष्टाचार रोधी ऐप दस चौंसठ लॉन्च किया है। भारत के पहले जीआई बोर्ड की स्थापना उत्तराखंड करेगा। स्वास्थ्य क्षेत्र में ड्रोन का इस्तेमाल हाल ही में उत्तराखंड ने शुरू किया है। एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना उत्तराखंड में की गई है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस पे। हाल ही में किसके द्वारा धन संचय लाइफ इंश्योरेंस शुरू किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी एलआईसी। बात करें बैंकिंग से हाल ही के current affairs की, तो आरबीआई ने फीचर फ़ोन के लिए वन टू थ्री पे लॉन्च किया है। भारत सरकार ने क्रिप्टो करेंसीज की लेन देन पर तीस परसेंट टैक्स लगाया है। एचडीएफसी बैंक ने एक्सप्रेस कार लोन लॉन्च किया है। आरबीआई ने उनसठ लाख की पेनल्टी लगाई है क्या बैंक पर। यूनियन बैंक ने trade next online platform launch किया है। आरबीआई ने रेपो रेट को चार पॉइंट नब्बे परसेंट कर दिया है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने बॉब वर्ल्ड गोल्ड लॉन्च किया है। पीएनबी मेट लाइफ ने पहला डेंटल हेल्थ इंश्योरेंस लॉन्च किया है। बैंक ऑफ बड़ौदा और एचपीसीएल ने को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। एलआईसी ने सेविंग लाइफ इंश्योरेंस बीमा रत्न शुरू किया है। कॉइन स्विच ने रुपया आधारित क्रिप्टो इंडेक्स जारी किया है। किया डॉट ए आई ने भारत का पहला बैंकिंग मेटावर्स लॉन्च किया है। आईसीआईसीआई बैंक ने जस्ट मनी के साथ कार्डलेस ईएमआई सुविधा शुरू किया है। एक्सपे लाइफ ने ब्लॉकचेन सक्षम यूपीआई सेवा शुरू किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। केंद्र सरकार ने आज़ादी के कितने वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पचहत्तर। 2022 में भारत को आज़ाद हुए पचहत्तर साल हो जाएंगे, जिसके लिए केंद्र सरकार ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया है। बात करें हाल ही में चलाई गई प्रमुख योजनाओं की, तो जगन्नाथ स्मार्ट टाउनशिप योजना आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। सेहत पहल रक्षा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। रैंप कार्यक्रम एमएसएमई मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। पीएम डिवाइन योजना पूर्वोत्तर भारत के विकास से संबंधित है। माझी वसुंधरा अभियान महाराष्ट्र सरकार द्वारा शुरू किया गया है। पर्वतमाला योजना बजट 2022 में उल्लिखित है। अम्मा और बहिनी योजना सिक्किम सरकार द्वारा शुरू किया गया है। संभव और स्वावलंबन पहल एमएसएमई मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। नॉन मदुलवन योजना तमिलनाडु सरकार द्वारा शुरू किया गया है। युविका कार्यक्रम इसरो के द्वारा शुरू किया गया है। सुजलम 2.0 जल शक्ति मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। वीमेंस एट वर्क कार्यक्रम कर्नाटका सरकार द्वारा शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री मितान योजना छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शुरू किया गया है।
लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। भारत टैप पहल हरदीप एस पुरी के द्वारा शुरू किया गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। साओ जाओ महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए गोवा। गोवा में साओ जाओ महोत्सव इस बार दो साल बाद मनाया गया है। बात करें इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स की तो थाई पूसम फेस्टिवल तमिलनाडु में मनाया जाता है। मांडू फेस्टिवल मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। बाथुकम्मा फेस्टिवल तेलंगाना में मनाया जाता है। ट्रोगाया फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। नाडा हब्बा फेस्टिवल कर्नाटका में मनाया जाता है। डेजर्ट महोत्सव राजस्थान में मनाया जाता है। पुष्कर महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मेघालय में मनाया जाता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है। कंबाला महोत्सव कर्नाटका में मनाया जाता है। हेरात महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। डोल उत्सव पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। मेदरम यात्रा तेलंगाना में मनाया जाता है। ट्यूलिप महोत्सव जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। बिहू फेस्टिवल असम में मनाया जाता है। सिगमू फेस्टिवल गोवा में मनाया जाता है। धनु यात्रा उड़ीसा में मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र में मनाया जाता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लिस्बन पुर्तगाल। बात करें पुर्तगाल की तो पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है। यहाँ की मुद्रा है यूरो। पुर्तगाल के राष्ट्रपति हैं एंटोनियो कोस्टा। पुर्तगाल के प्रधानमंत्री हैं मार्सेलो रिबेलो सोसा। आइए देखते हैं पुर्तगाल का मैप। पुर्तगाल एक यूरोपियन कंट्री है। पुर्तगाल बॉर्डर शेयर करता है स्पेन से। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नासा ने ब्लैक ब्रांट नाइन साउंडिंग रॉकेट को किस देश से लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया। नासा ने पहली बार कोई रॉकेट यूएसए से बाहर लॉन्च किया है। बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं एंथनी एल्बनीज। आइए देखते हैं ऑस्ट्रेलिया का मैप। ऑस्ट्रेलिया चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। उसके बाद भी ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। उसका रीज़न ये है कि ऑस्ट्रेलिया में कई सारे डेजर्ट्स पाए जाते हैं, जैसे great sandy desert, Gibson desert, great Victoria desert. Australia के नॉर्थ ईस्ट साइड में है ग्रेट बैरियर रीफ। ऑस्ट्रेलिया के ईस्टर्न साइड में है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नितिन गुप्ता को। बात करें महत्वपूर्ण नियुक्तियों की तो एन चंद्रशेखरन को अध्यक्ष बनाया गया है एयर इंडिया का। राजा सुब्रमण्यम को सीईओ बनाया गया है फेडेक्स का। एस राजू को निदेशक बनाया गया है भारत भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का। रेणु सिंह को निदेशक बनाया गया है वन शोध संस्थान का। विनय मोहन क्वात्रा को विदेश सचिव बनाया गया है। शांति श्री धुलीपुड़ी को कुलपति बनाया गया है जेएनयू का। मनोज सोनी को अध्यक्ष बनाया गया है संघ लोक सेवा आयोग का।
पमिला जसपाल को सीएफओ बनाया गया है ओएनजीसी का। तरुण कपूर को सलाहकार बनाया गया है पीएम मोदी का। अजय कुमार सूद को प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार बनाया गया है। विवेक रुसिया को कल्याण आयुक्त बनाया गया है। निधि छिब्बर को अध्यक्ष बनाया गया है सीबीएसई का। प्रदीप कुमार मोहंती को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है लोकपाल के अध्यक्ष का। राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है। वंदिता शर्मा को कर्नाटका का मुख्य सचिव बनाया गया है। राजेश गेरा को महानिदेशक बनाया गया है राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र का। रंजना प्रकाश देसाई को अध्यक्ष बनाया गया है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। विश्व एमएसएमई दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 27 जून। इस बार की थीम है resilience and rebuilding MSME for sustainable development. बात करें जून के महत्वपूर्ण दिनों की, तो एक जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है, दो जून को इंटरनेशनल सेक्स वर्कर्स डे मनाया जाता है, तीन जून को विश्व बाइसिकल दिवस मनाया जाता है, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, आठ जून को विश्व समुद्री दिवस मनाया जाता है, बारह जून को world day against child labour मनाया जाता है, चौदह जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है, पंद्रह जून को ग्लोबल विंड डे मनाया जाता है, सत्रह जून को विश्व मरुस्थलीकरण और सूखा रोकथाम दिवस मनाया जाता है, अट्ठारह जून को अंतर्राष्ट्रीय पिकनिक दिवस मनाया जाता है, बीस जून को विश्व शरणार्थी दिवस मनाया जाता है, इक्कीस जून को विश्व योगा दिवस मनाया जाता है, बाईस जून को विश्व वर्षा वन दिवस मनाया जाता है, तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। आप लोगों के लिए आज का होमवर्क है कोर्सेरा द्वारा जारी ग्लोबल स्किल रिपोर्ट में भारत की रैंक कौन सी है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आज के क्लास की पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपको आज के क्लास से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन या डाउट है तो आप हमारे Instagram अकाउंट में मैसेज कर सकते हैं। Instagram अकाउंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ अपनी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको हमारी आज की यह क्लास पसंद आई होगी और डेली ऐसे ही इंपॉर्टेंट current affairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।